so welcome guys, welcome back to one million gadgets and अगर अब इस चैनल पर नय हो आना अगर अगर अपने realmex purchase कर लिया है तो चैनल को subscribe करना मत भूलना क्यूंकि आपको देखनो को मिलेगा realmex के उपर बहुत सरा interesting videos and बहुत सरा comparison भी देखनो को मिल जाएगा and भाजो में जो ब्यल है नहीं उसको भी दबा देना तो गाइज मैंने फाइनली एक्स में जी कैम को इंस्टॉल कर लिया है और कुछ फीचर से जो ठीकता काम नहीं कर रहा है उसको कैसे सॉल्ब करना है सेटिंस के अंदर किया चेंजेस करना पड़ा है जी कैम सेटिंस के अंदर वो तो मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा इस डिवाइस में आपको जो प्रॉब एप्पियाई जो एप्लिकेशन है उसको अगर आप इंस्टॉल करोगे तूज अप्लिकेशन के अंदर अपको हाईड़्वार लेवल 3 का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा अगर हाईड़्वार लेवल 3 का सपोर्ट यांपा देख काम नहीं करता है मतलब फुल्ली वार्टिंग देखने को नहीं मिलता है बट जो इंपोर्टेंट फीचर से और काम करड़ा है और मैं आपको वीडियो में दिखा दूंगा इवन वीडियो की कबर चला के रखा है फॉर सेप्टी नहीं तो खुद के पैसे से खरीटना पता है गिर गया तो एक दम खट्चा बढ़ जाएगा तो चलो यहां पर मैंने इंस्टॉल पहले से करके रखा है इस जी कैम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा आनुवा से आ जैसे आप इंस्टॉल करते हैं आपको ऐसे इंस्टॉल कर लेना तो इधर कुछ पैरामेटर्स आपको देखने को मिलेगा इसको टार्न अप कैसे करना है वह भी मैं आपको दिखा दोंगा तो चलो हम पहले मोर पे जाते हैं मोर पे जाके यहां पर सेटिंग्स पे चलते हैं settings के अंदर bsg mod settings इसके अंदर आपको आना होगा यहां पर जो भी है इसको हाथ मत लगाओ मैं जो जो यह आपर दिख रहा होगा बस उसी को change करो आपको जो gcam है almost perfectly काम करने वाला है यहां पर saturation पर आके जो उपर back camera वाला saturation है highlight saturation इसको आप 2.2 पर सेट कर लो shadow saturation इसको भी आप 2.2 पर सेट कर लो front camera saturation को adjust करने की कोई ज़रूरत नहीं है front camera saturation जो है जैसा है ठीक ठाक है then saturation 2 पर आपको कुछ options देखने को मिल जाएगा है disable zoom in portrait mode basically gcam में default में जो portrait mode है वहाँ पर तो आप तो आप तो आपको आपको आडवंस्ट पर आना होगा यहाँ पर बाकी का जो चीज़े उसको active करने की ज़रूरत नहीं है दिन यहाँ पर जो back camera resolution maximum 12 MP तक ही आपड़ सेट कर सकते 48 MP के option आपको नहीं मिलेगा sadly आपड़ जो front camera पर है इसका MP 4 MP और इसको पर आप सिलेक्ट नहीं कर पाऊगे शिंता करने की कोई बात नहीं है यह आपड़ जो 4 MP है इससे आपको बहुत ही अच्छा output मिलता है नाम पर यह 4 MP है बट resolution आपको कमाल का देखने को मिलता है detailing भी कमाल का देखने को मिलता है यह पर back camera वीडियो रिकॉर्डिंग में बताऊंगा इस Gcam से मत करो जो default camera app है उसी से वीडियो रिकॉर्ड करो आपको बेटर आपको देखना को मिलता है यहां पर लीचे आपको developer setting देखने को मिल जाएगा यहां से भी आप चाहो तो कुछ operate कर सकते हो खुद से इंस्टॉल करके आप देख सकते हो यहां पर अगर कुछ changes करना है कुछ improvements देखने को मिले तो आप खुछ से कर सकते हो बट में बताऊंगा अभी के लिए करने की जवरत नहीं है मैंने जीतना भी आप सेटिंग में changes दिखाया है बस उसी को change कर लो तब जाके आपका Gcam almost perfectly काम करने वाला है और एक चीज़ आपर मिस हो गया है यह जो data आपको देखने को मिल रहा है इसको भी रिमूब करना इसके लिए mode पर जाना होगा then again setting setting के अंदर आपको bsg mode setting के अंदर जाना होगा दिन नहीं से जो remove AF data from screen इसको enable करना होगा बस हो गया आप देख सकते हो यह वाल option काम कर रहा है देन यहापर पर प्रोब्लम नहीं है पॉट्रेट मोड भी वार्किंग फाइन यहापर आपको ब्यूटी का option देखना को मिल जाता है उपर देखना को मिल जाता है फ्लेस का option then right side camera camera में भी अल्मोस्ट थरेक फीचर काम कर रहा है यहापर HDR में आपको देखना लाकर मिल जाता है दिन विडियो मोड में भी अल्मोस्टरिक फीचर काम कर रहा है यहाप सिस्धिपेस क्वे और जेखनो को मिल जाता है फ्लेस सका président और बल्ब को ऑफ्चिन देखने से से करो अपको बेटर डा को मिल जाता है ये नाइट से नेद मोल आपको निएक्टाथेसि चल्पवर्भं आपको slow motion का option देखना को मिल जाता है sadly slow motion का option यहां पर काम नहीं कर रहा है चिंता करने की कोई बात नहीं है again default camera option में तो आपको slow motion option मिल जाता है उससे आपको बहुत ही अच्छा output देखना को मिल जाएगा and at the end आपको settings का option मिल जाता है अब front camera की बात किया जाए तो यह पर मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूं कि front camera में आपको कभी कबर problem देखना को मिलता है यह पर जो shutter button है इसके उपर आपको tap करना पड़ेगा बट यह कभी कबर image लेता है और कभी कबर आपको double tap करना पड़ेगा बिसकली portrait mode में आपको ज्यादा problem देखना को मिलता है कभी कबर यह अटक जाता है अभी के लिए तो सही image ले रहा है अभी के लिए आपको कोई problem देखना को नहीं मिल रहा है बट कभी कबर आपको थोड़ा सा problem देखना को मिल सकता है सब्सक्राइब के अलावा एंड विडियोग्राफिक के अलावा अल्मूस्ट हर एक फीचर ठीथा काम कर रहा है तो गाइस अब चलो जी के में स्टॉक केमरा आपको साइड बाई साइड कंपेर कर लेते हैं आपर मैंने बहुत सरा photo samples include किया है डेलाइट नाइट देखने को नहीं मिलेगा मैं बताऊंगा स्टॉक केमरा का आउट्पूट डेलाइट पे बेटर है अब देख सकते हो जो कलर है इवें जो वराल इमेज का एक्स्पूजर कंट्रोल है बहुत ही बैलेंस्ट है वारस जी केम का जो कलर टोन है ओ मैं बताऊंगा थोरा से नैच वर का बिल दीखने को बमेजने में अगर मिल जाता है अब फोटो लेने वालो को हुई नहीं था टो मेने बेक केमरा से अपना फॉटो लिया है आपको मेरा हाथ संबा मिल तो यह वाला back camera sample है, यहां पर realme का image एगें थोरा सा bright है, but gcam का image facial tone थोरा सा dark देखने को मिल रहा है, but detailing की बात किया जाए तो gcam का image में आपको better detailing देखने को मिल रहा है, and realme का तो पता है आपको skin tone हो थोरा सा smooth कर देता है, so portrait mode definitely gcam का better है, even यह shot भी back camera से है, जहां पर आपको मेर लंबा कानून का हाथ देखने को मिल रहा है, basically back camera portrait mode पे लिया है मैंने, तो यहां पर भी आप देख सकतो, gcam ने बहुत अच्छा काम किया है, थोरा सा dark है, but overall image में आपको better detailing देखने को मिलेगा, gcam में, यह भी back camera portrait sample है, and यह final back camera portrait sample, now bright daylight close up shots में थोरा सा ultra output देखने को मिलता है, यहां पर आप देख सकतो, gcam का image थोरा सा bright है, whereas, जो realme का image है, वो exposed है, now यहां पर थोरा सा light कम था, उसी करण gcam ने एगन थोरा सा dark image capture किया है, यह भी a close up shot है, but यहां पर आप देख सकतो, darkness के करण gcam ने जो petal का detailing है, उसको बहुत ही अच्छे तरीके से capture किया है, whereas realme का image में आप देख सकतो, petals थोरा सा smooth हो गया है, now एक indoor sample है, अब देख सकतो, realme ने थोरा सा bright and gcam ने थोरा सा dark, but यहां पर gcam ने थोरा सा natural color में capture किया है, तब चलो कुछ front camera selfies भी try कर लेते हैं, तो इस image को मैंने portrait mode पे लिया है, realme का front camera portrait mode में जो blurring algorithm देखने को मिलता है, वो कुछ unnatural type का आप देख सकतो, बहुती extreme level of blur देखने को मिल रहे है यहां पर, whereas gcam का background blur बहुती natural है, and overall image quality की बात किया जाए, तो gcam यहां पर definitely better है, थोरा सा dark है, but skin tone बहुती natural है, age detection की बात किया जाए, तो यहां पर realme ने थोरा सा भैतर काम किया है, whereas gcam ने थोरा सा messed up कर दिया है, और एक selfie में भी आप देख सकतो, realme का front camera का through background blurring है, बहुती unnatural type का है, whereas gcam natural type का है, even skin tone भी आपको gcam में better देखने को मिल रहा है, but image थोरा सा dark है, और under exposed है, and gcam का असली खेल चुड़े होता है, night पे, इन दोना image में आप देख सकतो, उतना ज़्यादा difference देखने को नहीं मिल रहा है, but gcam को image में अपको better detailing देखने को मिल रहा है, whereas realme ने image को थोरा सा smooth कर दिया, इस sample में light भूद ही काम था, gcam ने बहुत son kayak काम किया, detailing को भी maintain किया है, whereas realme में आप देख सकतो overall image को बहुत ही सा smooth कर दिया, even unnaturalcolor tone देखने को मिल रहा है, इस sample में भी आपदेख सकतो primada gcam भी यह बटर मिल रहा है इस सेंपल में आपको उतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि लाइटिंग थोड़ा सा बेटर था अगर बेटर लाइटिंग मिलता है तो रियल्मी भी बहुत आच्छा इमेज लेता है बट एक्स्ट्रीम लो लाइट पे जी कैम आपको सब्सक्राइब देता है फ्रम असे शांट भिया है एक फ्रेंट कंब केमे घुट्सिश सठी केम में अनुवल बियो देखती उलमी में अनुसरा बिदे कर लेते हैं अब You वीडियो क्वालिटी अच्छा है बेट स्टेबिलाइशन नहीं है मतलब कोई फाइदा नहीं है वीडियो रिकॉर्ड करके तो गाइज यही था एक फाइनल वर्डिक्ट आप रियलमी जी केम एंड स्टॉक केमरा एप तो इस वीडियो के लिए इतना ही गाइज आप से मुला करता होगी में नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई